तो भाई लोग अगर आप डवल वेक्टर के दुश्मन हो, मतलब आपको डवल वेक्टर बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, कता ही अच्छी नहीं लगती है, देखते ही मूड खराब हो जाता है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है, एक गुड न्यूज है आपक सबसे पहले हम वेक्टर का टेस्ट करेंगे गाइस रवल वेक्टर तो चलिए चलते हैं सो भाई लोग अभी हम सिंपल कंपेरिजन करने वाले अपने सर्वर से वर्सेज एडवान सर्वर से डवल वेक्टर, अभी आप देख लो सामने वाली लाइन से दो टाइल पीछे खड़ाओ, मतलब दो मीटर मान सकते हो, एंड डेमेज गया है यहां से 22 का, अपने सर्वर म ठीक है, अभी हम आ जाते हैं अपने एडवान सर्वर में, डवल वेक्टर है मेरे हाथ में, लेकिन एडवान सर्वर है, यहां पर आप देखोगे, सेम डिस्टेंस है, और अपना डेमेज कितना गया है, 22 का, मतलब कोई भी डिफरेंस नहीं है, पहले मतलब इतनी दूरी में ठीक है, अभी हम द्वारा से अपने सर्वर में आ गये, दूसरे बोर्ड को मारेंगे, डेमेज गया है, 18, कितना डेमेज गया है, 18, ठीक है, अभी फिर से एडवान सर्वर में आ जाओ, दवल वेक्टर है हाथ में, सेम डिस्टेंस है, कितना डेमेज जाएगा, 12, ठीक है, म तो आफिया तो जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है जा रहा है और देखते आपक्ता होगी आगे देख लिना तो आगे डिक लेना तो आपने वाले न अगरत जो वहां पर जाएगा नहीं जाएगा तो पहला डिफ्रेंस आपको पता लग गया डेमिज भूत कम होता जा रहा है अब गाइस जो अपना पांचवा वोड है ठीक है अपना जो सर्वर है पकट रहा है उसको वहां तक रेंज है देख सकते हो आप नौ का डेमिज वहां पर भी दे रहा है लेकिन यहीं जब आप अपने एडवांस सर्वर में आ जाओगे भाई साब पकड़ेगा ही नहीं उसको रेड एम ही नहीं आएगा देखो पांचवा वोड है वही सेम डिस्टेंस एम ही नहीं जा रहा है भाई मतलब कट गया यहां पर तो साफ सीधे वर्टों में जो अपनी वेक्टर है उसकी रिंज बहुत जादा कम कर दी है इनमें कुछ एच्छ्इमेंट नहीं गईज सर्वर में भी ना इस सर्वर में तो गाइस अभी मैं आपको साफ सीधे वर्टर में समझा दे रहा हूं अब आपकी डवल वेक्टर ब इतनी रेंज से उतनी दूरी कर लेतें पहले दो मीटर वाली एंड यहां से हैड मार के दिखाता हूं हैंड पर कितना डैमेज है यहां पर कितना डैमेज पड़ेगा 115 ओके गाइस पांच वोड मारेंगे 99 ओके भाई लो 49 बहुत ओपी और वहां पर जाएगा यह नहीं इनों ने बोला है फामास X की वीडियो बनाओ और UID भी दे रखिये तो और दूसरा भाई निकल के आ रहा है अपना अश्रफ के भाई तो दौनों लोग अपने अकाउंट पर जाकि देख लेना फिरीफायर वाले में कुछ देर में आपके में में कोटा सबसे पंदरा सो ड सब्सक्राइब गाइस पहला स्ट्रेप में गाइस दूसरा शेयर कर देना वीडियो पूरी देखने का अपने फ्रेंड में तीसरा जो भी कमेंट करो अपनी UID चिपका देना ध्यान से और अभी हम आजाते है अपने एडवान सर्वर में हैडशॉट के उपर 93 का पढ़ रह है रेंज में कितने का 33 का मतलब पूरी बात का इस रेंज की है देखो बिल्कुल पास आ गया हूं तो वही पढ़ रहा है 121 जादा और पढ़ रहा है ठीक है पास से हलकी सी रेंज रहेगी बिल्लकुल आपका डे में जाए गई नहीं मतलब रो देगी वेक्टर और भाई ल सेम डिस्टेंस है 22 का डेमेज पढ़ा पहले वाले बोर्ड पर कितने का 22 का दूसरे वी 20 का बढ़ा मतलब कम नहीं हुआ अब आपको यह वी साज में आ गया होगा जो अटेश्मेंट लगाते है उनका क्या फायदा है देख लो डेमेज कम नहीं हो रहा है तीसरे वाले बोर पकड़ रही है अपने जो एडवान सर्वर की अपडेट मेरा रेंज बिल्कुल घटा दी दूर वाले बोर्ड पकड़ेगी नहीं मतलब एम ही नहीं आएगा आपका रैड डॉट नहीं आएगा अब आप देखो अपना एडवान सर्वर गाइस यहां पे देखो मैं इस तर आप स्टॉक लगा लिए मैंने अपने दौनों वेक्टर में ठीक है मतलब गाइस देखो यह है जो अभी बहुत खतरनाक है ना वेक्टर अब उतना खतरनाक नहीं रहेगा मतलब नॉर्मल गन की तरह हो जाएगा ठीक है गाइस सेम डिस्टेंस है देख लो दो मीटर दो टा यह एडवांस अरवारा शलो है 22 का गाइस कुछ भी डिफरेंस नहीं है 22-22 इसमें कितने का जाएगा 20 20 का और गया है मतलब गाइस मतलब अगर आप पूरा अटेच्मेंट लाए करोगे पास की रेंज में तो अभी वेक्टर काम करेगी लेकिन हलका सा भी देंज बढ़ जा लुजन निकल के आता है आप अगर बिना मजल मजल और स्टॉक के चलाते हो ना लेविल वन के साथ ही चलाते हो तो वेक्टर आपके कुछ भी काम की नहीं है थोड़ी सी मिट रेंज में आपको बिल्कुल चपकना पड़ेगा बंदे से एक मीटर की डिस्टेंस में देख र और भाई लोग अगर आपने अभी तक गेम.tv में हमारी गिल्ड यूजी एंपायर को जॉइन नहीं किया है तो जल्दी से जाकि जॉइन कर लो डिस्क्रिप्शन में लिंक है आपके लिए आए दिन बहुत सारे टूर्णमेंट होते रहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में सब स इस चीज़ पर चाहिए एडवांसर की वह भी बताना ठीक है सब्सक्राइब कर लो गाइस अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया फटाक सब्सक्राइब कर लो वीडियो पूरी देख लिए तो अपने फ्रेंड में शेयर कर दो लाइक करते हो जाना इंस्टाग् प्रेंब